प्यारे बच्चों मैं रंग्नाराय अयुद्या दास राज की कन्या इंटर कालेश गोरख पूर कच्छा अच्छा है कि हिंदी की कच्छा में आप सभी का स्वागत है बच्चों आज हम लोग हिंदी के चौथे अध्याय का पठन-पाठन के क्रम में जानेंगे और समझेंगे बच्चों चौथा पाठ चुआ है उन्नी ती के दो है हमने पहले भी बताया था कि इस पाठ को हम दो भागों में बिभक्त कर दिये हैं पहली पाठ योजना में हमने कविवदा जी को पढ़ाया था और आज दूसरे भाग में हम रहीम जी को पढ़ाएंगे बच्चों रहीम का पूरा नाम अब्दुलरहीम खान खाना ये अगबर के नौरत्नों में से एक थे ये अर्बी भार्शी और संस्कृत के बिद्वान थे इनकी रचना जो है रहीम सप्षाई और रास पंचाध्याई है इनके दोहे बच्चों नीति मूलक दोहे हैं आईए दोहों को पहले हम पढ़ते हैं वे रहीम नरधन्य है परुपकारी अंग बाटन मारन को लगे जुल मेहदी को रंग रहीमन पानी राखिये बिन पानी सबसून पानी गये न उबरे मोती मानुस चून रहीमन निज मन की बिथा मन ही राखो गोई असुन इठले हैं लोग सब बाटन ले हैं कोई जो बड़े इनको लग कहे नहीं रहीम घटी जाए गिरधर मुरली धर कहे कच्छ दुख मानत नाई समय लाब समलाब नहीं समय चूक समचूक अच्चतुरन चित रहीमन लगी समय चूक की हूग बचों रहीम दाश्ची कहते हैं कि वे रहीम नर धन्य हैं वे लोग धन्य हैं परुपकारी यंग जो उपकारी लोगों के साथ रहते हैं वे लोग क्या हैं धन्य है और बातन वारण हो लगे बटने वाला, पीसने वाला, जियो मेहदी को रंग जैसे जो मेहदी को पीसता है और जिसके हाथ पर मेहदी रची जाती है तो दोनों का हाथ क्या हो जाता है लाल हो जाता है मेहदी जिसके हाथ पर रखी जाती है और जो मेहदी को पीसता है उसके हाथ पर भी मेहदी अपना लाल रंग लगा देती है के साथ रहते हैं जो उपकारी लोगों के साथ रहते हैं उसका फल उनको भी मिलता है इस दोहे में रहीम जी कहते हैं कि हमको अच्छे लोगों के साथ रहना चाहिए जिनमें इन्यतिक गुण हैं जिनमें परुपकार के गुण हैं जो दूसरों के लिए जीते हैं ऐसे लोगों के साथ जब हम रहेंगे तो निश्यत है कि उसका फल हमको भी मिलेगा आईए दूसरे दो को देखते हैं बच्चों रहिमन पानी राखिए बिन पानी सब सून रहिम दाजी कहते हैं कि पानी पानी का अर्थियां क्या है बच्चों मान प्रतिष्ठा और इज़्जत से रहिमन पानी राखिए बिन पानी सब सून बिना पानी के सब कुछ क्या है सूना है बेकार है अब पानी गए न ऊबरे अगर पानी चला जाता है तो तीन चीजें कौन-कौन से अस्तिक तो हीन हो जाती है मूती मानुस चून मूती का पानी क्या है बच्चों उसकी चमक मनुष्य का पानी क्या है उसकी इज़्जत और चूने के साथ पानी का अर्थ क्या है जल तो कहते हैं कि पानी रखना चाहिए मने जीवन में मान प्रतिष्ठा अपना बचा करके रखना चाहिए इसके चले जाने से समझलो कि जीवन में सब कुछ चला जाता है यहाँ पर कुछ आलंकार होगा बच्चों? यहाँ पर स्लेस आलंकार होगा यहाँ पर पानी एक शब्द आया है रहिमन पानी पानी के साथ तीन अर्थ चिपके हुए हैं मोती के साथ उसका चमट मनुष्य के साथ उसका सम्मान और चूने के साथ जल जब पानी के साथ ये तीनों अर्थ चिपके हुए हैं तो यहाँ पर कौन सा आलंकार होगा? स्लेस आलंकार होगा बच्चों जैसे चरम धरत चिंता करत चितवतिचारी होर शुबरन को खोजत फिरत कभी बेविचारी चोर तो इसमें भी क्या है वही चीज है कभी जो है वो क्या खोजता है शुबरन को खोजत फिरत कभी जो है वो सुन्दर रक्षर खोजता है चोर जो है वो सोरा खोजता है बेविचारी जो है वो सुंदर नारी तो एक सुबरन के साथ तीन और चिक्के हुए थे सुबरन को खोजत पिरत कभी बेविचारी चोर तो यहाँ पर सले सलंकार है सले सलंकार हमने बता दिया आपको अब आईए तीसरे दोहें को देखते हैं रहिमन नेजमन की ब्यथा मन ही राखो गोई रहीम दाशी कहते हैं कि बिथा बिथा क्या है बच्चों? दुख अपने दुख को अपने हर्दय में ही छुपा करके अपने मन में ही छुपा करके रखना चाहिए गोई मन ही छुपा करके रखना चाहिए और सुने ठलई हैं लोग सब बाटे न लई हैं आपके दुख को अगर कोई सुनेगा तो आपका परिहास करेगा आपका मजाक उड़ाएगा आपकी हशी उड़ाएगा कोई उसको बाटेगा नहीं उसको कम नहीं करेगा इस नाति अपने दुख को अपने दर्द को अपने अंदर ही छिपा करके रखना चाहिए इस दोहे में रहीमदाश जी हमको यही संदेश दे रहे हैं कि हमको अपने दर्द को अपने अंदर ही दबा करके छिपा करके रखना चाहिए क्योंकि उसको कोई कम नहीं करेगा सुनने के बाद उसका परिहासी करेगा उसका मजागी उड़ाएगा आईए चाओथे दोहे को देखते हैं बचों जो बड़ान को लग कहे नहीं रहीम घटि जाए गिरधर मुरली धर कहे कच दुख मानत नाई जो बड़े लोग हैं बड़े लोग का पतलब जो अच्छे लोग हैं जिनका समाज में एक अस्थान है जो अपने कर्मों के अपने सतकर्मों के बल से अपना अस्थान बनाए हुए हैं उनको अगर कोई छोटा भी कहे यानि जो लोग अच्छे हैं अगर उनकी कोई नहीं भी कहे तो रहीम दाशी कहते हैं कि उनका कुछ नहीं भीगड़ता उनका कुछ कम नहीं होता जो अच्छा है वह अच्छा है गिरधर मुरली धर कहे अगर भगवान कृष्ण को आप गिरधर मने गिर को धारण करने वाला चाहे आप कहिए और चाहे मुरली धर कहिए कच्छ दुख मानत नहीं वो कभी इसका दुख मानते ही नहीं है तो जो अच्छे लोग हैं उनकी कोई निंदा करे और चाहे कोई अस्तुति करे उन पर कोई उसका आफर नहीं पड़ता आई आखरी दोहे को हम देखते हैं बचों समय लाब सम लाब नहीं और समय चूक सम चूक अच्छ तुर अच्छितर रहीमन लगी समय चूक की हूँ रहीम जी कहते हैं इसमें समय की कीमत को समय के सदुपयोग का संदेश वो देते हैं रहीम दाशी कहते हैं कि समय लाब सम लाब नहीं समय के जैसा लाब कोई और लाब नहीं है बच्चों आज हम लोग जो पठन पाठन कर ले रहे हैं ये कल फिर जीवन में हमारी ये समय नहीं आएगा इसना ते आज के छड़ को बरतमान को कभी बेकार नहीं जाने देना चाहिए एक एक सेकेंड जीवन का जो है एक एक सेकेंड जो है बहुत ही मात्तोपूर है समय की कीमत को समझना चाहिए उससे बड़ा कोई लाब नहीं है और समय चूक समचूक और समय को अगर हम ब्यर्थ में गवा दिये बेकार कर दिये तो जीवन में उससे बड़ा कोई चूक नहीं है चतुरन चित रहीमन लगे समय चूक की हूँ और अगर जो लोग जीवन में रहीमदाजी कहते हैं कि जो लोग जीवन में समय को चूक जाते हैं समय की कीमत को नहीं समझते हैं उसकी कसक उनके मन से कभी नहीं जाती जैसे आज आपको जो पढ़ना है आप नहीं पढ़े कल अगर वही परिक्षा में पूछा जाएगा तो आप बार-बार के उलक कशक आपके मन में रह जाएगी कि मैंने पढ़ाई ये कर लिया होता तो फिर उसके बाद कशक के सिवा कुछ नहीं बसता है बच्चो इस नाते इस दोहे से हमको यहीं सिख्षा मिलती है कि हमको जीवन में एक-एक सेकेंड का सदुपयोग करना चाहिए जो समय चला जाएगा वो फिर कभी जीवन में वापस नहीं आएगा बच्चो सेक्सपीर नहीं भी कहा है कि जो समय की कीमत नहीं समझता वो समय उसे कभी नहीं बखसता जो सकस्थूल मैन है वो कभी किसी परिशानी को आड़े नहीं आने देते और जो अनसक्स्थ हैं जो सफल नहीं है वो किसी चीज़ को सामने खड़ा करके उसके पीछे खड़े हो जाते हैं कि मैंने इस वजentin नहीं पढ़ाई कि मैंने इस वज़़जा से यह कारिय नहीं किया नहीं बच्चों, हमको जीवन में सदुपयोग करना चाहिए समय की कीमत जीवन में बहुत महत्वपोर है अगर हम समय को गमा देंगे तो फिर हमारे जीवन में ये गुस्समें दुबारा नौट करके नहीं आएगा आईवचू इस पार्थ में जो कठिन शब्दा है उसका अर्थ हमने लिख दिया है बाटम वारि यानि सिल बट्टे पर इसे इसने वाला विथा व्यथा या दुख गोई छिपा करके हुक मने कसक और तत्सम सब्द लिख दिया हमने मानुस मनुष्य सवद शब्द किर्पा त्रिपा अब बचों इसको आप अपनी कापी में कर लीजिएगा हाँ बचों आईए हम लोग देखते हैं कि निमलिखित दोहे का संदर्व सहित व्याख्या कीजिए वे रहीम नरधन्य है जो कारी अंग अगर ये पुस्ता है तो सुरू का हमने जो रहीम और को रंग लिख दिये हैं इस दोहे का संदर्व व्याख्या कीजिए तो संदर्व हम देखो लिखें हैं बच्चों प्रस्तुत पद्यांस हमारी पाठ़पुस्तक मंजरी के नीति के दोहे से लिया गया है इसके गचैता रहीम जी है इसका संदर्वाब ऐसे ही लिखिएगा अब देखिए इसका प्रशांकी यह रहीम जी का नीत मूलक दोहा है इसमें जीवन के मुल्यों का सरस बर्णन हुआ है ये लिख करके बच्चों फिर आप इसकी ब्याख्या करिएगा वे रहीम नर्धन्य है इसकी ब्याख्या कर लीजिएगा दूसरा प्रस्ण है कि निम्लिखित सब्दों के दो दो अर्थ लिखिए पहला है तीर तीर का अर्थ क्या होता है बान और तीर का अर्थ बच्चों नदी का किनारा भी होता है पट पट मने होता है कपड़ा और पट मने द्वार भी होता है तो ये दो दो अर्थ सारंग सारंग का अर्थ होता है सिंग और सारंग का अर्थ हाथी भी होता है तो यह अपनी कापी में आप कर लिजिएगा बच्चों, आईए हम लोग ग्रिहकारी की ओर चलते हैं पहला है कि अपने मन की बैथा को मन में ही क्यों रखना चाहिए जैसा कि हमने आपको पढ़ाया था बच्चों, इसका आप उत्तर अपनी कापी में लिखिएगा दूसरा है स्रावन द्वार वैसंचरे सारले सकल सरी में कौन सा अलंकार होगा? में कौन सा अलंकार होगा? संचरे में कौन सा अलंकार होगा? बच्चों हमने पहले भी आप से बताया था कि जब एक ही बढ़न किया बृत्ती एक से दो बार हो तो उहां पर अनुप्रास अलंकार होता है तो आप इसमें देखिएगा कि श्रमन द्वार हुएसंचरे साले सकल सरीर में कौन सा अलंकार होगा बच्चों ये ग्रह कारे हैं आप इसको कर लिजेगा अपनी कापी में अब हम आते हैं संप्राप्ति की ओर हमने क्या इस नीति के दोहे से जो नीति के दोहे पाठ था उसमें हमने क्या अपने जीवन में अनुभूत किया क्या हमने आत्मशाद किया बच्चों जीवन जीने के लिए आचार बिचार बैवहार हो जीवन को कैसे जी करके जीवन को सार्थक बनाया जाए नौश्य में कैसे मनुष्यता को अदय हो इन दोहों से largo समाज में अपने मान प्रतिष्ठा को ध्यान में रखते हुए जीवन जीया जाए ये संदेश हमको इन दोहों से मिला है हम अपने जीवन में इसको क्या करेंगे निरुपीत करेंगे जीवन के जिसमें छेत्र में जाएंगे इन भावनाओं से उस छेत्र को अभिशेंचित करें और परिवार का समाज का रास्ट का भाल उचा करें धन्यवाद बच्चों अगली पार्ट युजना में फिर मिलेंगे